दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे CommandPrompt में directory और सब directory कैसे बनाया जाता है। साथ में ये भी जानेंगे कि उसे RENAME कैसे किया जा सकता है और रिमूव कैसे किया जा सकता है। तो बने रहिए एंड तक, और अगर आप मेरे चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको डिसाइड करना होगा कि आप कौन से ड्राइव में directory या सब directory बनाना चाहते हैं, मीन्स कौन से ड्राइव में Folder बनाना चाहते हैं और Folder के अंदर Folder बनाना चाहते हैं। तो चलिए हम लोग सबसे पहले CommandPrompt open कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हम लोग देखते हैं क्या कि हम लोग सी ड्राइव में यूजर नाम का एक Folder है, Folder के अंदर में एक संजय नाम का Folder है। ठीक है, तो अभी हम लोग वहाँ पे हैं। अभी हम लोग को डिसाइड करना है कि कौन से Folder में हम लोग को directory बनाना है और कौन से Folder पे नहीं बनाना है। तो मैं चाहता हूँ ई ड्राइव में directory बनाऊँ। तो इसके लिए हम लोग को क्या करना होगा, हम लोग ई ड्राइव के लिए ई टाइप करेंगे और कोलन लगाएंगे, शिफ्ट दबा के कोलन प्रेस करेंगे और इंटर की प्रेस कर देंगे। तो हम लोग ई ड्राइव में आ गए। अब यहाँ पे हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं directory कि इसमें किस क्या क्या नाम से Folder बना हुआ है, मीन्स किस किस नाम से directory बना हुआ है। तो हम लोग डी I R type करेंगे और इंटर प्रेस कर देंगे। देखिए दोस्तों, पहले से यहाँ पे कुछ directory बने हुए हैं। मैं चाहता हूँ इसी में कुछ और directory बनाना। तो सबसे पहले मैं इसको क्लियर कर लेता हूँ, और क्लियर करने के लिए हम लोग सी एल एस टाइप करेंगे, सी एल एस और इंटर की प्रेस कर देंगे, जिससे कि स्क्रीन क्लियर हो जाएगा। तो नया directory बनाने के लिए हम लोग MD command का Use करेंगे। MD stand for make directory. तो क्या करेंगे, MD करके हम लोग कुछ भी नाम दे देंगे, जैसे कि MD रानी दे दिए। उसके बाद हम इंटर की प्रेस कर देंगे। तो MD नाम से हम, मैंने तो directory बना लिया, पर आपको पता चला कि वो बना या नहीं बना। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं ये बना है या नहीं बना है। तो इसके लिए हम लोग ई ड्राइव में आ गए। तो देखिए यहाँ एक रानी नाम से एक Folder बन गया है और ये सब जो थे पहले से बने हुए थे। तो मैं इसे मिनिमाइज कर लेता हूँ। अब मैं चाहता हूँ कि और कुछ directory बनाऊँ, जैसे MD Ravi Kumar, और जैसे ही मैं इंटर प्रेस करूँगा आपको लगेगा कि यहाँ और एक Folder बन गया, पर ऐसा नहीं है। जैसे ही मैं इंटर प्रेस करूँगा यहाँ पे दो Folder बनेंगे, एक रवि नाम से, एक कुमार नाम से। तो चलिए देख लेते हैं। इंटर प्रेस कर दिए। अब वहाँ पे जाके हम लोग ई ड्राइव में देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, एक रवि नाम से और एक कुमार नाम से दो Folder बन गए। फिर से इसको हम लोग मिनिमाइज कर लेते हैं। पर अगर आप रवि कुमार के नाम से एक Folder बनाना चाहते हैं तो वो कैसे बनाएंगे, उसका भी सॉल्यूशन है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, MD type करेंगे, डबल इन्वर्टेड कोमा रवि कुमार और डबल इन्वर्टेड कोमा बंद कर देंगे। अब यहाँ पे हम लोग इंटर प्रेस करेंगे। इंटर प्रेस करते ही हम लोग को रवि कुमार के नाम से एक Folder बनेगा, ना कि रवि अलग कुमार अलग। इंटर की प्रेस कर लेते हैं और आके देखते हैं ड्राइव में, तो देखिए एक रवि कुमार के नाम से एक Folder बन गया। दोस्तों याद रखिएगा कि अगर दो या दो से अधिक वर्ड का आपका Folder का नाम है तो आपको डबल इन्वर्टेड कोमा के अंदर ही लिखना होगा। जैसे MD रोशन कुमार राज, और यहाँ पे इसको क्लोज कर देंगे और इंटर की प्रेस कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे फिर से एक Folder बन गया रोशन कुमार राज के नाम से। और अगर आप इसी तरह Multiple Folder बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आप MD लिखिए, उसके बाद टाइप कीजिए स्पेस दे देखिए one two three four five six seven eight nine ten. इसी तरह आप जितना लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं और सिंपली आप इंटर की प्रेस कर दीजिए, आपका Folder क्रिएट हो जाएगा। देखिए ए ड्राइव में हम लोग जाके देखते हैं, देखिए एक से लेकर दस तक हम लोग का Folder बन गया। दोस्तों Multiple Folder कैसे बनाते हैं इस पर पहले से मैंने वीडियो बना रखा है, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पर और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां जाके देख लीजिएगा। अब आते हैं CD command पर। तो CD command का यूज कहाँ होता है? CD command का यूज होता है जैसे हम लोग एक Folder के अंदर दूसरा Folder बनाना चाहते हैं तो वहाँ पे हम लोग को CD command का यूज होता है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, जैसे मेरे पास MD रानी के नाम से एक Folder बना हुआ है तो मैं रानी के अंदर जाके दूसरा Folder बनाना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं CD टाइप करूँगा और यहाँ पे रानी। तो देखिए ई ड्राइव में हम रानी Folder के अंदर आ गए। उसी तरह रानी के अंदर में एक नया Folder बनाना चाहते हैं तो फिर करेंगे MD राहुल। तो रानी के अंदर में फिर एक नाम बन गया, एक Folder बन गया राहुल के नाम से। अब राहुल के अंदर हम दूसरा Folder बनाना चाहते हैं तो फिर हम लोग CD करेंगे राहुल और इंटर की प्रेस कर देंगे। अब देखिए हम लोग ई ड्राइव में एक Folder बन गया रानी के नाम से, रानी के अंदर में राहुल नाम के एक Folder बन गया। अब राहुल के अंदर फिर बनाना चाहते हैं तो फिर MD करेंगे सीता, MD सीता हो गया। अब हम क्या करें, सीता के अंदर दूसरा कुछ बनाना चाहते हैं तो फिर CD करेंगे सीता। इसी तरह Folder के अंदर Folder, Folder के अंदर Folder, Folder के अंदर Sub- Folder, ऐसे बनाते बनाते कितनों भी बना सकते हैं, अनलिमिटेड बना सकते हैं।
अब इससे हमको बाहर आना है तो कैसे आइएगा? अगर एक स्टेप बाहर आना है मीन्स पेरेंट directory, तो अभी राहुल सीता के लिए पेरेंट हो गई और रानी जो हो गई राहुल के लिए पेरेंट directory हो गई। तो अगर आप पेरेंट directory में आना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको C D double dot use करना है, तो आप पेरेंट directory में आ जाइएगा। देखिए पेरेंट directory में आ गए। उसी तरह अगर आप राहुल से रानी पाना चाहते हैं तो फिर से CD डॉट डॉट करेंगे, रानी में आ गए। उसी तरह आप ई ड्राइव में आना चाहते हैं तो CD डॉट डॉट कर सकते हैं। तो ये हम लोग रूट directory में आ गए क्योंकि हम लोग शुरुआत वहीं से किए थे। अब बात आ रही है कि हम लोग directory को RENAME कैसे करें। तो RENAME करने के लिए हम लोग शॉर्टकट REN का यूज कर सकते हैं या पूरा फुल यूज कर सकते हैं। तो देखिए एक बार शॉर्ट में यूज करके देखते हैं, जैसे REN और यहाँ पे जो रानी है, रानी, रानी के जगह में हम लिख देते हैं ममता और इंटर की प्रेस कर देते हैं और DIR करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको रानी नहीं दिखाई देगा, यहाँ पे ममता दिखाई दे रही है। उसी तरह अगर फूल में भी आप यूज कर सकते हैं, name Mamta to Rani, means अब क्या करें, ममता को हम रानी इसमें चेंज कर देते हैं, RENAME कर देते हैं। इंटर की प्रेस कीजिए और DIR करके देखिए तो यहाँ पे अब आपको ममता नहीं दिखाई देगी, यहाँ पे रानी दिखाई दे रहा है। इसी तरह हम लोग को अब directory को रिमूव करना है या डिलीट करना है, तो डिलीट करने के लिए हम लोग यहाँ पे RD command का Use करेंगे। RD stand for remove directory, तो RD 1 करेंगे और इंटर की प्रेस कर दीजिए, RD 2 करेंगे, DIR करके देखिए यहाँ पे 1 और 2 नाम से Folder आपको नहीं मिलेंगे। आप जाके देख सकते हैं यहाँ पे कि 1 और 2 डिलीट हो गए। उसी तरह आप अगर फिर जाते हैं, अगर हम रवि को डिलीट करना चाहते हैं तो क्या करेंगे, R D R A V I Ravi करेंगे, इंटर की प्रेस करेंगे। ठीक है, अब वहाँ जाके देखते हैं हम लोग ई ड्राइव में तो क्या रवि है, रवि डिलीट हो गया। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को एक like कर दे और चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।